नमस्कार मैं अनुशकर सिंग पूचा के दोरान आरती में कपूर का दीपक जलते हुए आपने कई बार देखा होगा कपूर का कई तरह से प्रयोग किया जाता है कपूर में काफी तेज गंध होती है जो हमें कई तरह से फायदा पहुचाती है अलग-अलग जगों पर कपूर के अलग-अलग प्रकार मिलते है कपूर रंग हीन, सफेद या पारदर्शी स्वरूप में चूर्निया चौकोर आकरिती का होता है बहुत कम लोग जानते हैं कि कपूर का इस्तमाल कई दवाईयां बनाने में भी किया जाता है आयरवेद के कई गरंथों में कपूर का जिक्र मिलता है प्राकृतिक कपूर को भीम शेनी कपूर कहा जाता है और ये कृत्रिम कपूर की तुल्ला में भारी होता है यही कारण है कि ये जल्दी पानी में डूब जाता है ये जल्दी उड़ता भी नहीं है हिंदु धर्म में कपूर जलाने का एक खास महत्व है पूजन से लेकर हवन तक कपूर का इस्तमाल हर तरह की मंगल कारेक्रम में किया जाता है माना जाता है कि कपूर जलाने से घर में शुक्षान्ती बनी रहती है घर का वातावरन भी काफी शुब रहता है इसकी सुगंद कीट पतंगों को दूर भगाती है और बैक्टेरिया एवं वाइरिस का खत्रा भी दूर करती है कपूर का पूजा में इस्तमाल करने से तो कई सारे लाब होते हैं लेकिन क्या आप जानते हैं कि कपूर स्वास के लिए भी कितना लाबदायक होता है और शरीर की कई परिशान्यों को चुटकियों में दूर कर सकता है कपूर आंटी ओक्सिटन से भरपूर होता है आरवेद में कपूर के कई सारे फायदे का जिक्र किया गया है कपूर से साथ से जुड़ी दिक्कतों से रहत मिलती है अगर आप घर में नियमित रूप से कपूर जलाते हैं तो निश्चित ही आपका चित प्रसंद रहेगा और सासों से जुड़ी समस्या आसपास भी नहीं भटकेगी इसके अलावा कपूर कई तरह के दर्द को भी कम कर देता है कपूर की मनमुहक सुगन से मस्तिष्ट में हमेशा ताजगी बनी रहती है और कभी भी घर में नकरात्म उर्जा हावी नहीं होती है कपूर खाज खुजली में भी रहत दिलाता है लो ब्लाड प्रेशर वाले मरीजों के लिए कपूर बहुत ही फायदेमन है कपूर के इस्तमाल से बालो में डांडर्व की समस्या भी दूर होती है लेकिन ये सब तभी असर करेगी जब आप एक उत्तम क्वालिटी का कपूर अपनी दिन्चर्या में शामिल करेंगे अच्छी क्वालिटी की कपूर लाने के लिए साधना ग्रूप्स द्वारा बनाई गई कपूर आज ही ओडर कीजिए ये कपूर एमजोन और फ्लिपकार्ट पर एक अच्छे ओफर और डिसकाउन के साथ उपलब्द है ये कपूर प्राकृतिक ग्रूप से बने हैं और भीम शेनी कपूर को अवश्य मंगाए ये वीडियो अपने फैमली ग्रूप और फ्रेंज के साथ जरूर शेयर करें जिस्ते सभी इसका लाब उठा पाए